बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। पिछली वीडियो में मैंने इस शर्ट के फ्रंट नेक की कटिंग एंड स्टिचिंग शेयर की थी। आज मैं इस शर्ट के बैक नेक की स्टिचिंग शेयर करूंगी। सबसे पहले हम फ्रंट का जो फैब्रिक पट्टी वाला पोर्शन है उसको कमीज़ के पिछले हिस्से के साथ स्टिच कर लेंगे। अब ये दो हिस्से बाकी रह गए हैं, इनके लिए हम निशान लगा लेंगे और इनको अलग से स्टिच करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। निशानों को हम ज़्यादा वाज़ेह कर लेंगे और उसी के ऊपर रखेंगे ताकि झोल नहीं आए। अब हम बैक नेक की कटिंग करेंगे। ये हमारा साढ़े तीन इंच चौड़ाई में है। डीप हम चार इंच रखेंगे। गुलाई में शेप दे देंगे। थोड़ा सा हम बैक नेक को डीप में रखेंगे ताकि हमें कोई डोरी वगैरह नहीं लगानी पड़े या कोई इस पर बटन वगैरह भी अटैच ना करना पड़े, हम इसको ऐसे ही पहन सकें। ये देखें इस तरह से करेंगे और इसमें से हाफ इंच जो है वो सिलाई में आ जाएगा। अब हम इस कटिंग वाले हिस्से को फैब्रिक के ऊपर रखेंगे और निशान लगा लेंगे। ऊपर से हाफ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे जो कि हम फोल्ड करेंगे। बाकी हम उसी साइज़ पर कटिंग कर लेंगे। अब हम थोड़ा सा हिस्सा जो है फोल्ड करेंगे और सिलाई लगानी शुरू करेंगे। यहाँ पे भी हम हाफ इंच फोल्ड कर देंगे। अब हम कमीज़ की उल्टी साइड करेंगे और जहाँ से बाजू के जोड़ की सिलाई है वहाँ से ऐसे सिलाई लगानी शुरू करेंगे। और ये देखें इस तरह से हम फोल्डिंग वाले पोर्शन पर भी सिलाई लगाते हुए पूरे बैक नेक की सिलाई लगा लेंगे।
ये देखें, फिर इसको हमने पक्का किया, धागे को टर्न किया और जो हमने शोल्डर का जोड़ है वो भी उल्टी साइड की तरफ, मतलब कमीज़ की बैक साइड की तरफ टर्न करके उसके ऊपर सिलाई लगा दी है। डिज़ाइन पसंद आने की सूरत में मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। Thankyousomuch. अल्लाह हाफिज़।